HavocOS 4.16 का जो ऑफिशियल android 11 का जो बिल्ड है Redmi Note 10 Pro device के लिए अवेलेबल हो गया है। यहाँ पर Redmi Note 10 Pro, Redmi Note 10 Pro Max device के लिए havoc os 4.16 का जो बिल्ड है इसका ROM review plus Redmi Note 10 Pro device के ऊपर इस रोम को किस तरह से इंस्टॉल करते हैं उसके बारे में ये वीडियो है। तो वीडियो को अंत तक देखना, वीडियो को लाइक कर देना, वीडियो को शेयर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी वाला आइकन को दबा के ऑल सेलेक्ट कर दीजिएगा। इंस्टाग्राम में फॉलो कर सकते हो। havoc os का डाउनलोड लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देने को मिल जाएगा, वहां पर जाके इस रोम को डाउनलोड कर सकते हो। तो ये जो रोम है तो android 11 के ऊपर बेस करके तैयार किया गया है। तो android 11 के साथ ये जो बिल्ड है अवेलेबल है। havoc os का जो 4.16 का जो बिल्ड है देने को मिलेगा। यहाँ पर 5 अप्रैल का जो सिक्योरिटी पैच अपडेट के साथ ये जो बिल्ड है अवेलेबल है। प्लस ये जो बिल्ड है इन्फोर्सिंग वाला बिल्ड है, जो कि काफी बढ़िया बात है। एंड यहाँ पर 4.14 कर्नल की यूज किया गया है इस रोम के साथ। ना सबसे पहले बार बात कर लेते हैं इस रोम को किस तरह से इंस्टॉल करना होगा Redmi Note 10 Pro device के ऊपर। कोई भी कस्टम रोम को फ्लैश करने से पहले make sure backup your important data before flashing any custom ROM। तो यहाँ पर Redmi Note 10 Pro device के ऊपर जो है जो भी इंपॉर्टेंट डेटा है आपके डिवाइस के ऊपर उसका बैकअप क्रिएट करना काफी जरूरी है। प्लस यहाँ पर Redmi Note 10 Pro device के ऊपर जो है बूट लोडर अनलॉक होना चाहिए, कस्टम रिकवरी इंस्टॉल होना चाहिए। अगर आप नहीं जानते हो किस तरह से कस्टम रिकवरी को इंस्टॉल करते हैं Redmi Note 10 Pro device के ऊपर, तो आप सिंपली Redmi Note 10 Pro का जो प्लेलिस्ट है वहां पर जाके चेकआउट करके देख सकते हो। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में havoc os का डाउनलोड लिंक देने को मिल जाएगा। यहाँ पर हमने जो है जीएप्स बिल्ड को फ्लैश किया है, तो यहाँ पर बाय डिफॉल्ट जीएप्स बिल्ड के साथ जो है प्ले स्टोर अवेलेबल है। अगर आप चाहो तो वैनिला बिल्ड को भी डाउनलोड कर सकते हो। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में havoc os का डाउनलोड लिंक देने को मिल जाएगा। सिंपली यहाँ पर जो है कस्टम रिकवरी को बूट करने से पहले सीरीज में जाके यहाँ पर स्क्रीन लॉक का जो ऑप्शन है, जो फिंगरप्रिंट का जो ऑप्शन है, इसे रिमूव करना काफी जरूरी है। तो यहाँ पर जो स्क्रीन लॉक का जो ऑप्शन है, फिंगरप्रिंट प्लस फेस अनलॉक का जो ऑप्शन है, इसे रिमूव करने के बाद यहाँ पर पावर बटन और वॉल्यूम अप बटन को एक साथ लॉन्ग प्रेस करना होगा 5 to 6 second के लिए। उसके बाद आपका जो डिवाइस है कस्टम रिकवरी के साथ जो है बूट हो जाएगा। यहाँ पर हम यूज करने वाले हैं TW recovery को। यहाँ पर TW recovery का जो 3.6.1 का जो बिल्ड हम यूज करने वाले हैं। आप जो है सिंपली जो लेटेस्ट रिकवरी है उसे यूज करना है इस रोम को फ्लैश करने के लिए। एंड यहाँ पर जो स्क्रीन लॉक का जो ऑप्शन है उसे रिमूव करना काफी जरूरी है। Now simply यहाँ पर जो है कस्टम रिकवरी बूट होने के बाद यहाँ पर बैकअप में जाके करंट रोम का बैकअप क्रिएट करना होगा। यहाँ पर जो है बैकअप क्रिएट करना काफी जरूरी है। अगर आप चाहो तो बाद में रिस्टोर भी कर पाओगे। सिंपली बैकअप में जाके करंट रोम का बैकअप क्रिएट करो। बैकअप क्रिएट करने के बाद सिंपली वाइप में आके यहाँ पर सिंपली वाइप में जाके एडवांस वाइप में जाके डेल्विक डेटा एंड कैशे ये तीन ऑप्शन को सिलेक्ट करने के बाद सिंपली स्वाइप करके वाइप कर देना होगा। वाइप होने में कुछ ही सेकंड टाइम लगता है। वाइप होने के बाद सिंपली यहाँ पर जो है हम जीएप्स बिल्ड को फ्लैश करने वाले हैं। इसके लिए आपको अलग से यहाँ पर जो है जीएप्स को फ्लैश नहीं करना होगा। अगर आप वैनिला बिल्ड को फ्लैश करते हो तो आपको अलग से जी ऐप्स को इंस्टॉल करना होगा। तो सिंपली Android 11 का जो जी ऐप्स है यहाँ पर फ्लैश करना होगा, क्योंकि ये जो रोम है Android 11 के ऊपर बेस करके तैयार किया गया है। सिंपली यहाँ पर इंस्टॉल में जाके जिस भी फोल्डर के ऊपर आपने इस रोम को डाउनलोड किया है उस फोल्डर में जाके सिंपली यहाँ पर जो है रोम को सिलेक्ट करके फ्लैश कर देना होगा। और सिंपली यहाँ पर जो है इंस्टॉल में जाके जिस भी फोल्डर के ऊपर आपने इस havoc os का जो बिल्ड है डाउनलोड किया है उस फोल्डर में जाके रोम को सिलेक्ट करके सिंपली यहाँ पर जो है स्वाइप करके इंस्टॉल कर देना होगा। इंस्टॉल होने में लगभग 5 to 10 minute के आसपास टाइम लगेगा। तो यहाँ पर इंस्टॉल होने के बाद सिंपली यहाँ पर जो है बैक में आके रिबूट टू सिस्टम का जो ऑप्शन है इसमें टैप करना होगा। सिंपली यहाँ पर रिबूट टू सिस्टम का जो ऑप्शन है इसे टैप करने से पहले यहाँ पर वाइप में आके फॉरवर्ड डेटा में आके यहाँ पर येस टाइप करना होता है। पर रिकवरी को यहाँ पर जो है रिकवरी के साथ जो है पर फॉर्मेट डेटा करना काफी जरूरी है। कस्टम रोम फ्लैश होने के बाद सिंपली यहाँ पर जो है फॉर्मेट डेटा करना काफी जरूरी है। तो यहाँ पर सिंपली फॉर्मेट डेटा करने से जो इंटरनल स्टोरेज जो है डिलीट हो जाएगा। तो फॉर्मेट डेटा करने के बाद यहाँ पर जो है रिबूट टू सिस्टम का जो ऑप्शन है इसमें टैप करना होगा। सिंपली यहाँ पर रिबूट टू सिस्टम का जो ऑप्शन है इसमें टैप करने के बाद ये जो रोम है आपके डिवाइस को बूट हो जाएगा। तो यहाँ पर फास्ट बूट में लगभग 5 to 10 minute के आसपास टाइम लगेगा। उसके बाद आपको सिंपली यहाँ पर रोम को सेटअप करना होगा Redmi Note 10 Pro device के ऊपर। ये जो रोम है तो काफी स्मूथ एंड काफी स्टेबल एक्सपीरियंस देखने को मिलेगा इस रोम के साथ, काफी बढ़िया बात है। ना दोस्तों बात कर लेते हैं फीचर्स के बारे में। पर क्या क्या ऑप्शंस को ऐड किया गया है। यहाँ पर ढेर सारी कस्टमाइजेशन ऑप्शंस को ऐड किया गया है। तो यहाँ पर ये सभी ऑप्शंस अवेलेबल है। सबसे पहले पर सर्च बार के ऊपर जो है यहाँ पर ब्राइटनेस कंट्रोल का जो ऑप्शन है ऐड किया गया है। इस ऑप्शन को एनेबल करने के बाद आप सिंपली यहाँ पर सर्च बार के साथ जो ब्राइटनेस को कंट्रोल कर सकते हो, इसे भी ऐड किया गया है। तो पर ब्राइटनेस कंट्रोल का ऑप्शन है पर डबल टैप टू स्लीप का जो ऑप्शन है ऐड किया गया है। इस ऑप्शन को एनेबल करने के बाद सर्च बार में डबल टैप करते आपका जो डिवाइस है स्लीप मोड में चला जाएगा। प्लस पर नेटवर्क ट्रैफिक इंडिकेटर का जो ऑप्शन है ऐड किया गया है। प्लस पर बैटरी बार का ऑप्शन है, आइकॉन स्टाइल का ऑप्शन है, बैटरी परसेंटेज का ऑप्शन है। यहाँ पर सर्च बार आइकॉन का जो ऑप्शन है ऐड किया गया है। यहाँ पर क्विक सेटिंग्स के ऊपर क्विक पुल डाउन का ऑप्शन है, स्मार्ट पुल डाउन का ऑप्शन है, बैटरी एस्टिमेट का जो ऑप्शन है ऐड किया गया है। पर क्विक सेटिंग्स को कस्टमाइज करने का जो ऑप्शन है ऐड किया गया है। तो पर क्विक पैनल के ऊपर जो है टॉगल को कस्टमाइज करने के लिए ये जो ऑप्शन है ऐड किया गया है, काफी बढ़िया बात है। तो यहाँ पर आप जो है सिंपली ये सभी ऑप्शन के साथ जो है यहाँ पर क्विक सेटिंग्स पैनल को यहाँ पर जो चेंज कर सकते हो। तो यहाँ पर ये सभी ऑप्शंस को ऐड किया गया है। एंड यहाँ पर ऑटो ब्राइटनेस का जो ऑप्शन है इसे भी ऐड किया गया है। यहाँ पर लॉक स्क्रीन के ऊपर जो डबल टैप टू स्लीप का जो ऑप्शन है ऐड किया गया है। इस ऑप्शन को एनेबल करने के बाद सिंपली लॉक स्क्रीन में डबल टैप करते हैं आपका जो डिवाइस है स्लीप मोड में चला जाएगा। प्लस यहाँ पर ऑलवेज ऑन डिस्प्ले के ऊपर ये सभी ऑप्शन अवेलेबल है। यहाँ पर ऑलवेज ऑन के ऊपर ये सभी ऑप्शन को ऐड किया गया है। ऑलवेज ऑन when charging का ऑप्शन है, न्यू नोटिफिकेशन का जो ऑप्शन है ऐड किया गया है। गेस्चर्स के ऊपर यहाँ पर डबल टैप प्लस यहाँ पर स्वाइप का जो ऑप्शन है ऐड किया गया है। नेक्स्ट और बात कर लेते हैं गेस्चर्स के बारे में। यहाँ पर क्विकली ओपन कैमरा का जो ऑप्शन है ऐड किया गया है। इस ऑप्शन के साथ सिंपली आप जो पावर बटन को डबल प्रेस करके कैमरा एप्लीकेशन को ओपन कर सकते हो। यहाँ पर क्विकली ओपन कैमरा का जो ऑप्शन से काम कर जाएगा। यहाँ पर सिस्टम नेविगेशन प्लस यहाँ पर क्विक टॉर्च का जो ऑप्शन से ऐड किया गया है। इस ऑप्शन को इनेबल करने के बाद सिंपली यहाँ पर जो है पावर बटन को लॉन्ग प्रेस करके फ्लैश लाइट को एनेबल करने का जो ऑप्शन है ऐड किया गया है। अगर आप जल्दी से फ्लैश लाइट को एनेबल करना चाहते हो जो क्विक टॉर्च का जो ऑप्शन है ऐड किया गया है। प्लस यहाँ पर स्किप म्यूजिक ट्रैक का जो ऑप्शन है इसे भी ऐड किया गया है। सिंपली यहाँ पर जो वॉल्यूम की इसको लॉन्ग प्रेस करके जो है म्यूजिक प्लेबैक कंट्रोल का जो ऑप्शन है ऐड किया गया है। तो प्लेबैक कंट्रोल का जो ऑप्शन से काम कर जाएगा, काफी बढ़िया बात है। तो पर ये सभी ऑप्शन अवेलेबल है। प्लस यहाँ पर स्वाइप टू स्क्रीनशॉट का जो ऑप्शन है ऐड किया गया है। आप सिंपली गेस्चर्स के साथ जो स्क्रीनशॉट को क्लिक कर सकते हो। ब्लिंक फॉर इनकमिंग कॉल का ऑप्शन इसे भी ऐड किया गया है। एंड एज लाइटिंग के ऊपर ये सभी ऑप्शंस को ऐड किया गया है। नेक्स्ट पर बात कर लेते हैं गेमिंग मोड के बारे में। यहाँ पर इस के साथ जो डेडिकेटेड जो गेमिंग मोड है ऐड किया गया है। प्लस यहाँ पर वेकअप डिवाइस का ऑप्शन है। इस ऑप्शन को एनेबल करने के बाद जब भी आपको जो डिवाइस है यहाँ पर चार्जिंग के साथ कनेक्ट करोगे और डिस्कनेक्ट करोगे ऑटोमेटिकली जो डिस्प्ले है ऑन हो जाएगा। प्लस यहाँ पर शो एनिमेशन का जो ऑप्शन है ऐड किया गया है। तो यहाँ पर havoc os के साथ जो है डेडिकेटेड जो गेमिंग मोड है इसे भी ऐड किया गया है। काफी बढ़िया बात है, इसे भी ऑप्शंस अवेलेबल है। 7 से 8 आवर के आसपास जो है स्क्रीन ऑन टाइम देने को मिल जाएगा। एंड यहाँ पर एडेप्टिव चार्जिंग का जो ऑप्शन है ऐड किया गया है, काफी बढ़िया बात है। तो यहाँ पर बैटरी बैकअप डिपेंड करते हैं कौन कौन सी एप्लीकेशन को यूज करते हो। तो यहाँ पर 60 हर्ट्ज के साथ जो है लगभग 7 to 8 our के आसपास जो है स्क्रीन ऑन टाइम देने को मिलेगा। अगर बात करें डिस्प्ले के बारे में, यहाँ पर मैक्सिमम ब्राइटनेस एंड यहाँ पर लो ब्राइटनेस के साथ कोई भी इशू नहीं है। तो पर मैक्सिमम ब्राइटनेस एंड यहाँ पर लो ब्राइटनेस के साथ कोई भी इशू देने को नहीं मिलेगा। यहाँ पर वॉलपेपर बेस्ड थीमिंग सिस्टम का जो ऑप्शन है ऐड किया गया है। नाइट लाइट का जो ऑप्शन से काम कर जाएगा, काफी बढ़िया बात है। प्लस ऑटो ब्राइटनेस का जो ऑप्शन है ऐड किया गया है। तो यहाँ पर ऑटो ब्राइटनेस का जो ऑप्शन से काम करता है। प्लस लाइव डिस्प्ले का जो ऑप्शन है ऐड किया गया है Redmi Note 10 Pro device के साथ। एंड यहाँ पर रिफ्रेश रेट के ऊपर जो है सभी ऑप्शन अवेलेबल है। तो यहाँ पर मिनिमम रिफ्रेश रेट इसे भी ऐड किया गया है 120 हर्ट्ज का, प्लस 60 हर्ट्ज का जो सपोर्ट है इसे भी ऐड किया गया है। एंड यहाँ पर लॉक स्क्रीन के ऊपर स्किप लॉक स्क्रीन का ऑप्शन है, इसे भी ऐड किया गया है। Wake up screen for notification का ऑप्शन है, जब भी आपके डिवाइस पर कोई भी नोटिफिकेशन आएगा ऑटोमेटिकली डिस्प्ले जो है ऑन हो जाएगा, इसे भी ऐड किया गया है, काफी बढ़िया बात है। प्लस पर double tap to wake up का जो ऑप्शन है इसे भी ऐड किया गया है। इस ऑप्शन को एनेबल करने के बाद सिंपली डबल टैप करके डिस्प्ले को ऑन कर सकते हो, इसे भी ऐड किया गया है, काफी बढ़िया बात है। नेक्स्ट बार बात कर लेते हैं साउंड के बारे में। यहाँ पर नोटिफिकेशन वॉल्यूम को एडजस्ट करने के लिए जो ऑप्शन है ऐड किया गया है। यहाँ पर लाइव कैप्शन का ऑप्शन है, तो यहाँ पर Redmi Note 10 Pro device के साथ जो है लाइव कैप्शन का जो ऑप्शन से काम कर जाएगा, काफी बढ़िया बात है। एंड यहाँ पर ये सभी ऑप्शंस को ऐड किया गया है। नेक्स्ट बार बात कर लेते हैं फेस अनलॉक के बारे में। यहाँ पर इस के साथ face unlock, fingerprint plus app lock का जो ऑप्शन है ऐड किया गया है। एज बिल्ड है, इंक्रिप्टेड बिल्ड है, तो यहाँ पर इस रोम को फ्लैश करने के टाइम आपको सिंपली क्लीन फ्लैश करना होगा। अगर बात करें फिंगरप्रिंट के बारे में, सिंपली टैप किया ओपन हो गया, वंस अगेन टैप किया ओपन हो गया, तो फिंगरप्रिंट सेंसर का जो ऑप्शन से काम कर जाएगा, बहुत ही फास्ट आपका जो डिवाइस पर अनलॉक हो जाएगा। तो पर फिंगरप्रिंट सेंसर काम कर जाएगा इस रोम के साथ। अगर बात करें फेस अनलॉक के बारे में, यहाँ पर इस के साथ जो है फेस अनलॉक भी काम करते हैं, काफी फास्ट आपका जो डिवाइस है अनलॉक हो जाएगा। तो यहाँ पर फिंगरप्रिंट सेंसर प्लस यहाँ पर फेस अनलॉक का जो ऑप्शन है ऐड किया गया है। एंड यहाँ पर फेस ऑथेंटिकेशन का जो ऑप्शन है इसे भी ऐड किया गया है, काफी बढ़िया बात है। तो यहाँ पर ऐप लॉक के साथ जो है फेस ऑथेंटिकेशन का जो ऑप्शन से काम कर जाएगा। एंड यहाँ पर एक्सेसिबिलिटी सेटिंग्स के ऊपर जो इस सब ऑप्शन को ऐड किया गया है, काफी बढ़िया बात है। एंड एक्सेसिबिलिटी सेटिंग्स के साथ जो आप नया नया फीचर्स को एनेबल कर सकते हो। एंड यहाँ पर डिवाइस सेटिंग्स का ऑप्शन है, यहाँ पर हाई रिफ्रेश रेट का जो ऑप्शन है ऐड किया गया है, मिनिमम रिफ्रेश रेट का ऑप्शन है, डीसी डिमिंग का ऑप्शन इसे भी ऐड किया गया है। तो डीसी डिमिंग का जो ऑप्शन से काम कर जाएगा Redmi Note 10 Pro device के साथ। एंड यहाँ पर MI का जो साउंड एनाइजर है इसे भी ऐड किया गया है। तो यहाँ पर MI का जो साउंड एनाइजर है ये भी काम कर जाएगा, काफी बढ़िया बात है। तो ये जो ऑप्शन से ऐड किया गया है, अलग अलग हेडफोन टाइप का जो ऑप्शन से ऐड किया गया है, प्लस यहाँ पर जो प्रीसेट है इसे भी ऐड किया गया है, प्लस यहाँ पर हाईफाई ऑडियो का जो ऑप्शन है इसे भी ऐड किया गया है Redmi Note 10 Pro device के साथ। तो यहाँ पर MI का जो साउंड एनाइजर है ये भी काम कर जाएगा, काफी बढ़िया बात है। ऐसे भी ऑप्शन अवेलेबल है। यहाँ पर OT update को इंस्टॉल करने के लिए जो सिस्टम अपडेट का जो ऑप्शन है ऐड किया गया है, इसे भी आप चेकआउट करके देख सकते हो। इस ऑप्शन के साथ जो है नया नया जो OT update है उसे इंस्टॉल कर सकते हो Redmi Note 10 Pro device के ऊपर। नाउ से बात कर लेते हैं परफॉर्मेंस के बारे में। 3D mark के साथ जो है वाइल्ड लाइफ के ऊपर 1112 का स्कोर देने को मिल गया है। तो पर Redmi Note 10 Pro device के साथ वाइल्ड लाइफ के साथ जो है 1112 का स्कोर देने को मिल गया है। यहाँ पर 504 सिंगल कोर एंड यहाँ पर 1494 का स्कोर है मल्टी कोर के साथ गीकबेंच 5.4.4 के साथ। यहाँ पर लगभग 5 मिनट के लिए जो CPU throttling test हमने यहाँ पर रन किया था, मैक्स गया है 149, एवरेज 138, 89% के आसपास जो है CPU throttle देने को मिल गया है। एंड मैक्स CPU गया है पर 2.30 GHz तक। यहाँ पर इस के साथ जो कैमरा टेप के ऊपर जो है लेवल 3 का सपोर्ट है। यहाँ पर जी कैम काम कर जाएगा, Google Camera काम करते हैं, काफी बढ़िया बात है। यहाँ पर कैमरा टेप के ऊपर जो है लेवल 3 का जो सपोर्ट है ऐड किया गया है। एंड यहाँ पर पोर्ट्रेट मोड का जो ऑप्शन से काम करता है, फोटो वीडियो इस सब ऑप्शन को ऐड किया गया है। यहाँ पर जी कैम को भी काम कर जाएगा, Google Camera भी काम करते हैं, काफी बढ़िया बात है। एंड यहाँ पर इस के साथ जो है बाय डिफॉल्ट जो MIUI का जो स्टॉक कैमरा है ऐड किया गया है, काफी बढ़िया बात है। पर HDR mode का ऑप्शन से, AI mode का जो ऑप्शन से ऐड किया गया है, पर मल्टीपल लेंस का जो ऑप्शन से काम कर चुका है। एंड यहाँ पर पोर्ट्रेट मोड का जो ऑप्शन से काम करता है, प्लस यहाँ पर night mode, 64 megapixel, short video, panorama, ये सब ऑप्शन को ऐड किया गया है। टाइम लैप्स का ऑप्शन है, स्लो मोशन का जो ऑप्शन है ऐड किया गया है, काफी बढ़िया बात है। एंड यहाँ पर वीडियो के ऊपर जो है स्टेबलाइजेशन मोड को ऐड किया गया है, प्लस यहाँ पर 4K 30 FPS का जो ऑप्शन है, फुल HD 60 FPS का जो ऑप्शन है ऐड किया गया है। एंड यहाँ पर white balance, focus, shutter, ISO, EV, lens, ऐसे सभी ऑप्शंस को ऐड किया गया है। ये सभी ऑप्शंस को ऐड किया गया है, प्लस 64 मेगापिक्सल का जो सपोर्ट है इसे भी ऐड किया गया है।
तो डेफिनेटली जो havoc os का जो बिल्ड है आप Redmi Note 10 Pro device के ऊपर ट्राई करके देख सकते हो। ढेर सारी फीचर्स को ऐड किया गया है, ढेर सारी कस्टमाइजेशन ऑप्शंस को ऐड किया गया है। एंड्रॉइड 12 का जो वॉलपेपर बेस्ड थीमिंग सिस्टम को जो सपोर्ट है इसे भी ऐड किया गया है havoc os android 11 के साथ, जो कि काफी बढ़िया बात है। एंड यहाँ पर जो परफॉर्मेंस है इस रोम के साथ काफी बढ़िया है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में havoc os का डाउनलोड लिंक देने को मिलेगा Redmi Note 10 Pro device के लिए। एंड Redmi Note 10 Pro का जो प्लेलिस्ट है वहाँ पर जाकर आप डिफरेंट डिफरेंट कस्टम रोम का जो वीडियो है उसे भी चेकआउट करके देख सकते हो। वीडियो को लाइक कर देना, वीडियो को शेयर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी वाला आइकन को दबा के ऑल सेलेक्ट कर दीजिएगा। इंस्टाग्राम में फॉलो कर सकते हो। Thank you for watching this video. यहाँ पर जो है GApps build plus vanilla build दोनों अवेलेबल है havoc os के लिए। आप जो सिंपली अगर GApps build को फ्लैश करते हो आपको अलग से GApps को जो है फ्लैश नहीं करना होगा। चलो बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के ऊपर। Thank you very much, bye bye.